Hello and welcome back friends to WP Guider और इस particular वीडियो में हम आज डिसकस करने वाले हैं कि आप Amazon Affiliate US से किस तरीके से आप अपने पेमेंट्स को ले सकते हैं Well अगर आप इंडिया, पाकिस्तान या बांगला देशी या किसी भी और अगर एशीन कंट्री से हैं तो आपको पता ही होगा कि कभी आपने अगर साइन अप किया होगा कि आपको इसमें आप्शन नहीं मिलता है जिसे कि आप अगर पेमेंट आप्शन आप यहां पे चूज करते हैं Payoneer एक तरीके की third party है, जैसे कि आप PayPal ले लिजे, जैसे for an example PayPal, वो उसका भी काम यही है कि कोई अधर जैसे payment gateway method होता है, वो इस तरीके का काम करती है, जैसे कि अपने इंडिया में Paytm हो गया, एक third party payments gateway app, तो इस तरीके की Payoneer एक है, तो वो क्या करती है, basically Payoneer पे आपको यहाँ पे account एक बना लेना है, यह जो मैंने account बनाया है, यह basically आपको demo purpose के लिए मैंने बना रख़ा है, जितने भी आपको इस particular video में accounts देख रहे हैं, चाहे मेरा Amazon का हो, Associates का या Payoneer का, यह सारे के सारे accounts demo purpose के लिए हैं, आपको करना क्या है, मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ, कि आपको यहाँ पे अपने account बना करके, आपको अपना bank account ready कर लेना है, bank account इसमें add कर देना है, जहाँ पर पे आप Payoneer से अपना referral जो आपका payment है, वो अपने bank में आप लेंगे, Indian bank account, तो आपको settings में आना है, settings में आपको यहाँ पे bank accounts को option दिख रहा है, यहाँ पर पे आप अपना bank account add कर लीजेगा, जो जहाँ पे आप चाहते हैं कि आपके payments आए, bank accounts for withdrawal यह देखिए, यहाँ पे आप इसमें कर लेंगे, और 2-3 दिन का time लगता है, approved होने में, जैसा कि मेरा account यहाँ पे oriental bank of commerce के संग है, तो यहाँ पे basically मुझे 2-3 दिन लगे थे, bank की जो first front page की जो passbook होती है, या किसी भी उससे आप address proof से आप इसको verify करवा सकते हैं, उसके बाद आपको करना क्या है, जब आप यहाँ पे सारे कुछ set up कर लेंगे पियोनीर में, तो receive section में आना है, receive में फिर global payment service यहाँ पे option मिल रहा है, तो इसमें आपको यहाँ पर पे आने के बाद, यहाँ पे आपको यहाँ नीचे आ जाना है, और चुकि आपको जो Amazon Associates US है, यहाँ से आपको dollars में payment आती है, तो dollars में आने के लिए आपको USD receiving account चाहिए, तो basically यह क्या करता है यह जो पेवनीर, यह आपको एक checking account दे देता है, यह basically आपको यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यह bank का address है, bank का नाम है, account number है आपका और एक checking account है, और आपका beneficiary का name दिया हुआ है, तो यह सारी की सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दे दी जाती है, आपको पेवनीर के तुरू, जो आपको यहाँ पे copy कर रहे हैं, और bank का location जैसे कि आप bank address में आप देख पा रहे हैं, यूएसे है, तो यूएसे आपको यहाँ पे amazon.com में आ जाना है, और यहाँ पे आपको account settings में आपको आ जाना है, तो हम basically क्या कर रहे हैं कि अगर आपको अपना payment gateway set करना है, तो आपको यह सारे process आपको करने हैं, ठीक है, आपको उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, आप यहाँ पे जल्दी से आप देख लिजे कि जो current tax status है, चाहे आप amazon.in में कर रहे हैं, चाहे आप amazon.com में, यह आप make sure रहे हैं कि जो आपका tax interview है, एक चोटा सा form होता है, वो आपको fill करना रहता है, तो यह चीज completed हो, अगर आप payment gateway, आप सारी चीज़ यहाँ भर भी देते हो, पर tax information नहीं बढ़ते हो, तो भी amazon आपका जो payment है, वो hold कर लेता है, तो मेरे संग ऐसा हुआ था, मैं चाहता नहीं हो, कि आप लोगों के संग ऐसा हो, जो amazon इंडिया का जो मेरा account है, उसमें एक बारी ऐसा, मतलब कि मैंने इसको tax information नहीं बढ़ाता, तो यह हो गया था, मेरा hold पे चला गया था, एक महिने के लिए, तो इसको आप make sure एक चोटी सी यह form होता है, उसको आप भर लीजेगा, पेमिंट पे हम आते हैं, Amazon अगर US में, तो US में आप देख पारे हैं, bank location आपको US ही select करना है, और यह सारी की सारी चीज़ें, account holders, name, फिर account number, bank name, routing number, routing number आपको देखें, यहाँ पे यह चीज़ दिये होई है, routing ABA, यह सारी चीज़ें, तो यह सारी की सारी चीज़ें, कि आपकी जैसे ही minimum earnings, यहाँ पर यह देखें, $10 की minimum earnings set की हुई है, जैसे ही यहाँ पर आपकी $10 की minimum earnings होगी, वो आपका जो payment है, monthly, वो आपके पियोनीर में, पियोनीर के यह वाला जो account आपने add किया है, उसमें बेज़ देगा, एंड पियोनीर आपको वाला जो आपका पैसा आया है Amazon से, वो आपके bank account में आ जाएगा, तो एक यह basically third party का payment gateway यह बन जाता है पियोनीर, जो कि आपका एक रास्ता खोल देता है, अपना जो आपका affiliate जो site है, उसको Amazon affiliate जो site है, उसको US market तक पहुचाने में, और US तक foreign में expand करने के लिए, यहाँ पे और दूसरे भी option आपको मिल जाते हैं कि आपको pay me by amazon.com gift card, तो gift card तो कोई usually लेता नहीं, अगर आपको यह लेना है तो आप ले सकते हो, और second job, third option है इसमें, वो है इसमें pay me by check, check एक ऐसी चीज है, जो कि मैं personally recommend नहीं करता हूँ, क्योंकि पहली चीज तो उसको आपको door तक आने में बहुत time उसको लग जाएगा, और door तक आने के बाद भी अगर आप उसको जब bank account में अपने लगाते हो, तो फिर वो clearing process होता है, उसमें basically बहुत time जाता है checking, usually यह dollars में check होता है, तो convert होगा, obviously इसका बहुत जादा time है, तो check basically मैं इससे तोड़ा सा अपना हाथ जरूर में खिसता हूँ, आप यह काम कर सकते हैं, जो कि मैं इसको recommend करता हूँ, और सारे के सारे जितने भी Indian और Asian जो जितने भी affiliate marketers हैं, सारे के सारे यही एक option बसता है, pioneer का, तो इसी के दरूर करते हैं, तो video अच्छा लगा हो, तो please एक like छोड़ दिजेगा, channel को subscribe कर लिजेगा, और share कर दिजेगा, जितने भी नए ऐसे affiliates हैं, जो कि amazon.com में expand करना चाते हैं, और वहां तक किस तरीके से आप बना सकते हैं अपना networking, और अपने जो affiliate network के उसको expand करना चाते हैं, तो उन लोगों तक इस video को share करके पहुँचाईएगा, thank you for your support, thank you so much. झाल